हाय एवरीवन, स्वागत है आपका Rs creation study channel में। तो आज हम लोग जो है एक short story की समरी डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि है so what are you anyway, और इसके जो राइटर हैं वो है Lawrence Hill. तो ये जो कहानी है इसका जो मेन थीम है वो है रेसिज्म। रेसिज्म होता है जैसे काले और गोरों लोगों के बीच में जो भेदभाव किया जाता है, और आपको पता होगा कि वेस्ट में जो है ये बहुत ज़्यादा होता था नाइन्टीज़ के दौर में। तो ये जो कहानी है ये इसी के ऊपर बेस, बेस्ड है, इसकी थीम जो है रेसिज्म है। तो अब हम कहानी की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो ये जो कहानी है इसकी मेन प्रोटैगनिस्ट है एक छोटी सी बच्ची, मतलब जो ज़्यादा बड़ी नहीं है, ऐसे बारह तेरह साल की होगी, जिसका नाम है कैरोल। तो ये जो कैरोल है ये एक बच्ची का नाम है और ये लड़की जो है प्लेन में ट्रैवल कर रही है, वो भी अकेले, इसके साथ इसके पेरेंट्स या फिर कोई और बड़ा नहीं है। कैरोल जो है विंडो सीट पर आकर के बैठ जाती है जो कि ट्वेल्व ए नंबर सीट है, और अपनी सीट के पास वाली सीट क्योंकि इसकी खाली होती है तो अपनी डॉल को जो है वहां पर बिठा देती है। इसके हाथ में एक डॉल होती है। इसके बाद ये जो कैरोल होती है ये अपने पर्स में से शीशा निकालती है और शीशे में अपना फेस देखने लग जाती है, और वो देखती है कि कहीं उसके फेस पर कोई पिंपल तो नहीं आ गया है। और अब अपने फेस के कलर को देख करके कैरोल को जो है अपने फादर की याद आ जाती है कि उसके फादर उसको जो है मिल्क चॉकलेट कह करके बुलाते हैं। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो लड़की है उसका कलर जो है सावला सा है, ना वो गोरी है ना वो काली है, मतलब वो जो है मिक्स्ड है, सावले कलर की है जो हम यहाँ बोलते हैं। अब थोड़ी देर के बाद इस फ्लाइट में जो है एक आदमी आता है इस लड़की के पास, ठीक है। तो ये जो आदमी है इसका फेस रेड हुआ है सनबर्न से, और ये जो है इसकी डॉल को उठाता है सीट के ऊपर से और उल्टी पकड़ लेता है, टांगों से पकड़ता है और कहता है कि ब्लैक कलर की डॉल, मैंने कभी इस तरह की डॉल नहीं देखी, ब्लैक कलर की भी भला कोई डॉल होती है। तो कैरोल कहती है कि इस डॉल का नाम जो है एमी है, तो इसकी डॉल का नाम एमी होता है। क्या आप, क्या मैं अपनी डॉल को वापस ले सकती हूँ? तो इस व्यक्ति, ये जो व्यक्ति होता है इसका नाम होता है हेनरी, और इसके साथ ही इसकी वाइफ भी होती है जिसका नाम होता है बेटी। तो इसकी वाइफ जो है थोड़ा चीख करके कहती है कि आप इसकी डॉल को वापस दे क्यों नहीं देते हो, दे, दे दो ना वापस। तो कैरोल अपनी डॉल जो है वापस लेकर के खिड़की के पास रख देती है। अब ये दोनों सीट पर बैठ जाते हैं और जैसे ही बैठ जाते हैं तो इसके बाद ये जो बेटी है ये कहती है कि माफ़ करना, अ, तुम मेरे हस्बैंड की बात का बुरा मत मानना, मेरा नाम बेटी है और इनका नाम हेनरी है। और इसके बाद जो है ये जो हेनरी होता है ना ये कैरोल को लगातार देख रहा होता है, कॉन्स्टेंटली देख रहा होता है। और इसके बाद यहाँ पर जो एयर होस्टेस है वो आकर के सभी की सीट बेल्ट चेक करती है और देखती है कि एवरीथिंग is okay. तो अब जो कैरोल है वो एयर होस्टेस से पूछती है कि क्या मैं वॉशरूम जा सकती हूँ। तो यहाँ पर जो एयर होस्टेस है वो कहती है कि हम बस उड़ान भरने ही वाले हैं, क्या आप थोड़ी देर के लिए रुक सकती है। तो कैरोल मतलब मान जाती है।
तो ये जो कैरोल होती है ये अब जो है खिड़की से बाहर देख रही होती है जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी होती है, और सोचती है कि क्या उसके पेरेंट्स उसको देख रहे होंगे, और वो अपनी डॉल का हाथ पकड़ती है और अपनी डॉल के हाथ को हिलाते हुए कहती है कि मॉम एंड डैड को जो है गुड बाय बोल दो, हम जा रहे हैं। तो अब जब जो प्लेन है वो उड़ान भर लेता है तो उड़ान के बाद ये जो हेनरी होता है ये कैरोल को कहता है कि आप अब जो है वॉशरूम जा सकती है, लेकिन कैरोल कहती है कि मैं ठीक हूँ। तो हेनरी कहता है तो क्या आप अकेले ही ट्रैवल कर रही है, कैरोल को पूछता है। तो हेनरी जो है कैरोल से इतने ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है कि कैरोल जो है इरिटेट होने लग जाती है। अब हेनरी पूछता है कि आप रहती कहाँ पर है, तो कैरोल कहती है डॉन मिल्स में, और इससे पूछता है कि आप वहीं पर पैदा हुई थी, तो कैरोल कहती है जी हाँ। अब इसके बाद हेनरी पूछता है आपके पेरेंट्स कहाँ पैदा हुए थे, तो कैरोल कहती है मदर शिकागो में पैदा हुई थी, जो फादर है वो टिस्कन में पैदा हुए थे। अब हेनरी पूछता है कि क्या आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर जा रही हैं, तो कैरल कहती है हाँ मैं जा रही हूँ ग्रैंड पेरेंट्स के घर। अच्छा तो आपके पेरेंट्स ने आपको अकेले ट्रैवल करने दिया, फिर से जो है जो हेनरी है वो ऐसा पूछता है। तो कैरल जो है इरिटेट होकर के जवाब देती है कि ये एक एरोप्लेन की राइड ही तो है, और वैसे भी मैं बिग गर्ल हूँ और मैं एरोप्लेन में अकेले ट्रैवल कर सकती हूँ। अब ये जो हेनरी है ये अपनी वाइफ के कान में जो है कुछ फुसफुसा कर बात करने लगता है, और कैरोल को जो है हेनरी के कुछ कुछ वर्ड जो है सुनाई दे जाते हैं। जैसे बेटी जो है बार बार कह रही होती है I don't know Henry, मुझे नहीं पता, don't ask me ask her, मुझे नहीं पता, तुम जो है मुझसे मत पूछो उससे पूछो। तो हेनरी कहता है कि I am I am kind of curious, मैं जो हूँ क्यूरियस हूँ, क्या तुम नहीं हो, अब बेटी को कहता है अपनी वाइफ को। तो अब यहाँ पर ये जो कैरोल होती है ना ये इन दोनों की विस्परिंग में जो है इंटरेस्टेड नहीं होती है, तो इसको जो है थोड़ी थोड़ी नींद आने लग जाती है। तो यहाँ पर हेनरी और उसकी वाइफ जो है कैरल के मिक्स कॉम्प्लेक्शन की बात कर रहे होते हैं। ये सोच रहे होते हैं कि ना तो ये लड़की पूरी तरह से वाइट है और ना ही ये पूरी तरह से ब्लैक है। मतलब जो बेटी होती है वो कहती है कि मुझे तो इन लोगों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये लोग मिक्स्ड है, मतलब ये जो जो कैरल है इसके पेरेंट्स जो है मिक्स्ड होते हैं, एक वाइट होता है एक ब्लैक होता है, तभी ये लोग वही बात कर रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पर बेटी कहती है कि अभी हमारी जो सोसाइटी है ना वो इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हुई है कि इस तरह के लोगों को एक्सेप्ट कर सके। तो एक तरह से ये दोनों जो है रेसिज्म कर रहे होते हैं यहाँ पर जो है, मतलब गलत बात कर रहे होते हैं ये दोनों। तो अब यहाँ पर ये जो कैरल होती है इसकी नींद खुल गई होती है, लेकिन इसने सारी बातें सुन ली होती हैं इनकी, लेकिन ये जानबूझ करके आंखें नहीं खोलती है क्योंकि ये इनसे बात नहीं करना चाहती है। और अब ये जो बेटी है ये हेनरी को कहती है कि तुम जो हो इस लड़की को जगाओ क्योंकि एयर होस्टेस जो है यहाँ पर खाना परोस रही हैं, तो इसको शायद खाना खाना होगा। तो जैसे ही ये लोग कैरोल को जगाते हैं तो कैरोल कहती है कि मुझे जो है वॉशरूम जाना है।
तो यहाँ पर हेनरी बोलता है कि अभी तो खाना सर्व हो रहा है, अभी क्यों जाना है तुम्हें वॉशरूम? तो यहाँ पर बेटी कहती है कि जाने दो ना, अगर उसको वॉशरूम जाना है और छोटी सी बच्ची ही तो है। छोटी सी बच्ची सुनकर जो कैरोल होती है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे काफ़ी बुरा लगता है और वो काफ़ी इरिटेट हो जाती है क्योंकि कैरोल खुद को जो है छोटी सी बच्ची नहीं समझती है। अब जब कैरोल जो है वॉशरूम से वापस आ जाती है तो कैरोल जो है जो एयर होस्टेस होती है उससे रिक्वेस्ट करती है कि मुझे अपनी सीट चेंज करनी है। एयर होस्टेस पूछती है कि क्यों? कैरोल कहती है कि मुझे जो है विंडो नहीं पसंद। तो यहाँ पर जो एयर होस्टेस है वो कहती है अच्छा इतनी छोटी सी बात के लिए आपको जो है सीट चेंज करनी है। तो कैरोल कहती है जी हाँ। तो एयर होस्टेस यहाँ पर कहती है कि अभी तो मैं सीट चेंज नहीं करवा सकती हूँ तुम्हारी, क्योंकि हम लोग जो है अभी खाना परोस रहे हैं सब लोगों को, आप थोड़ी देर के बाद मुझे मुझसे आकर के पूछना। अब कैरोल अपनी सीट के ऊपर वापस जा कर के बैठ जाती है और खाना खा लेती है। अब हेनरी जो है ना, जो इसके मन में कब से सवाल होता है उसको आखिरकार पूछ ही लेता है। जो कैरोल है उससे पूछता है what are you anyway, मतलब तुम क्या हो। ये बात कैरोल को समझ ही नहीं आती है कि ये पूछ क्या रहा है मुझसे, और वो जो है मतलब वो मतलब एक कंफ्यूज सा लुक देती है और वो कहती है कि आप क्या पूछना चाहते हैं। तो हेनरी जो है उससे डायरेक्ट पूछ लेता है कि तुम्हारी रेस क्या है, तुम कौन सी रेस से बिलोंग करती हो। अब कैरोल एक मासूम सी बच्ची है, उसे नहीं पता कि रेस क्या होती है, लेकिन कैरोल को इतना महसूस हो चुका होता है कि हेनरी ने कुछ बहुत गलत क्वेश्चन पूछा है उससे। अब कैरोल चाहती है कि काश उसके पेरेंट्स यहाँ पर होते ताकि वो लोग इसे बता सकते कि रेस क्या होता है। अब हेनरी कहता है ये जो तुम्हारी डॉल है ये काले रंग की है, तो काले रंग के जो लोग होते हैं वो निग्रो, उन्हें निग्रो कहते हैं। अब तुम बताओ तुम्हारी रेस क्या है। तो कैरोल जो है अब बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाती है, उसे फिर से समझ नहीं आती हेनरी की बातें। अब हेनरी उससे पूछता है कि अच्छा तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हारे जो फादर हैं वो वो क्या हैं। तो जो कैरोल होती है वो यहाँ पर कहती है कि मेरे फादर तो डैड है और मेरे लिए वो पैनकेक बनाते हैं और मैं उन पैनकेक के ऊपर हॉट सीरम डाल के खाती हूँ और मेरे डैड मुझे कहानियाँ सुनाते हैं। अब हेनरी कैरोल को समझाने के लिए कहता है कि मान लो तुम्हारे पास एक कलरिंग बुक है तो तुम उस बुक में कौन सा कलर चूज़ करोगी, मतलब अपने फादर को कलर करने के लिए। तो कैरोल यहाँ पर कहती है कि ब्राउन कलर। तो हेनरी कहता है अच्छा अच्छा, तो और तुम्हारी मदर का कलर कौन सा होगा उस बुक में। तो कैरोल यहाँ पर कंफ्यूज हो जाती है कि कौन सा कलर बताए, क्योंकि उसकी मदर जो है फेयर होती है। तो अब बेटी भी ये बात पूछती है कि हाँ बेटा बताओ। तो कैरोल कहती है कि येलो। तो बेटी यहाँ पर कहती है कि तुम्हारी मदर चाइनीज़ है। कैरोल कहती है नहीं। तो तुम श्योर हो कि तुम जो है येलो कलर चूज़ करोगे अपनी मदर के लिए? कैरोल कहती है मैं श्योर नहीं हूँ। तो बेटी कहती है कि तो कौन सा कलर चूज़ करोगी? कैरोल थोड़ा सोचती है तो बेटी कहती है कि क्या तुम्हारी माँ का कलर मेरी तरह फेयर है, क्योंकि बेटी जो है गोरी होती है, फेयर होती है। तो कैरोल कहती है कि हाँ मेरी माँ जो है आप ही की तरह है।
तो अब यहाँ पर ये जो बेटी होती है ये कहती है कि अच्छा तुम्हारे फादर एक निग्रो है और तुम जो हो मुलेटो हो। तो मुलेटो कहते हैं उसको जिस जो मतलब जिसके पेरेंट्स जो है डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, जैसे इसकी मदर वाइट थी और इसके फादर निग्रो थे। तो निग्रो और मुलेटो दोनों ही बहुत ही ख़राब वर्ड होते हैं, तो इनको यूज़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर ये बेटी कहती है कि क्या तुम्हें नहीं पता था कि तुम एक मुलेटो हो, क्या तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें नहीं बताया कि तुम एक मुलेटो हो और इसका क्या मतलब होता है? अब इतने सारे क्वेश्चन सुन के जो कैरोल है ना ये पूरी तरह से मतलब इरिटेट हो चुकी है। अब थोड़ी देर के बाद जो एयर होस्टेस है वो कैरोल के पास आती है जूस लेकर के। अब कैरोल की तरफ वो एयर होस्टेस देख के मुस्कुराती है और ये जो कैरोल जो है एयर होस्टेस की स्माइल को देख के उसको थोड़ा हौसला आता है और कैरोल जो है बहुत ज़ोर से चिल्लाती है कि मुझे अकेला छोड़ दो। अब सभी पैसेंजर जो है कैरोल की तरफ देखने लग जाते हैं और बेटी भी थोड़ा घबरा जाती है कैरोल की आवाज़ सुनकर। अब कैरोल गुस्से से पूछती है कि आप आप लोग क्यों बार बार मुझसे पूछ रहे हो मेरे फादर निग्रो हैं या नहीं? हाँ मेरे फादर निग्रो हैं, ठीक है, हाँ मेरे फादर निग्रो हैं, मेरे फादर निग्रो हैं। बेटी कहती है कि चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, कि प्लीज़ तुम चुप हो जाओ। अब सारे पैसेंजर जो है कमेंट करना शुरू कर देते हैं। एक पैसेंजर कहता है कि ये कौन से लोग हैं जो इस तरह की बेहुदा बातें कर रहे हैं, वो भी उन्नीस सौ सत्तर के टाइम में, मतलब जब ये जो टाइम है इतना ज़्यादा मॉडर्न हो चुका है, अब ऐसी बातें कौन करता है। तो ये मतलब और वो भी इतनी छोटी बच्ची के साथ ये लोग ऐसी बातें कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब कैरोल जो है बोलती जाती है, बोलती जाती है कि क्यों ये लोग मुझसे ऐसे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि कलरिंग बुक में मैं अपने पेरेंट्स को कौन सा कलर करूंगी, ऐसे सवाल मुझसे क्यों पूछे जा रहे हैं। बेटी फिर से कैरोल को जो है चुप होने के लिए कहती है। कैरोल उनसे कहती है कि अगर आपसे कोई इस तरह के क्वेश्चन पूछे तो आपको कैसा लगेगा? अगर मैं आपसे पूछूं कि आप मतलब आप कौन सा कलर करोगे, आप किस रेस से बिलोंग करते हो, तो आपको कैसा फील होगा ऐसे क्वेश्चन आपसे कोई करेगा। तो अब जो एयर होस्टेस होती है ना वो समझ जाती है कि कैरोल जो है बहुत अनकंफर्टेबल है यहाँ पर हेनरी और बेटी के साथ। तो ये जो एयर होस्टेस होती है कैरोल को कहती है कि चलो तुम मेरे साथ चलो और मेरे साथ बैठ जाओ, मैं तुम्हें एक स्पेशल ड्रिंक पिलाऊंगी, और क्या तुमने कभी शर्ली टेम्पल नाम की ड्रिंक पी है? तो अब जो है क्योंकि कैरोल ने सारा गुस्सा निकाल दिया होता है, अपनी सारी भड़ास निकाल देती होती है उन लोगों के साथ, तो अब कैरोल जो है अपनी डॉल एमी के साथ जो है उस सीट से चली जाती है फ्लाइट अटेंडेंट के साथ। और यहाँ पर ये जो स्टोरी है ये ख़त्म हो जाती है। तो I hope आपको ये जो स्टोरी है ये पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.